मेचो में होली खेलने का ये विडियो तो आपने खूब देखा होगा। इस विडियो में दो लड़किया होली खेलती दिख रही थी। लेकिन अब इस मामले में दोनों लड़कियों पर कारवाई हुई है। होली के मौके पर मेचोव स्कूटी पर विडियो रील बना कर चर्चा का विशय बनी दो यूवतियों की पहचान कर ली गई है और अब उनके खिलाफ सेक्टर 113 पुलीस द्वारा केस दर्स किया गया है। लर्कियां विडियो में अशलील हरते करती देखी जा सकती हैं। स्कूटी का कुल 33,000 रुपए का चालान कमिशनरे पुलीस द्वारा किया गया है। चालान कटने का जैसे ही मैसेज मिला इस पर लर्कियों ने कहा कि वो एट दरी परिवार से तालुक रखती हैं और इतने रु विडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरर हो गया। हालांकि इनका स्कूटी पर होली खेलने का जो दूसरा विडियो है उसकी बात करें तो स्कूटी चला रहे युवक का नाम पियूश है। नौइडा च्राफिक पुलीस ने भारी भरकम चालान तो किया ही है। इसके स साथ ही नौइडा पुलीस द्वारा दोनों युवती और उनके साथ के युवक के विरुध एफायार भी दर्स करिया गया है। दावा है कि यही दोनों युवती कुछ समय पहले आए दिल्ली मेचो में वाइरल हुए विडियो में दिखी थी। लोग ये भी कह रहे हैं कि दोनों युवती सोशल मीडिया पर लाइक वर व्यूज पाने के लिए इस तरह की विडियो बनाई। हालांकि चालान पर युवतीयों ने ये भी कहा है कि अब तक इतना पैसा नहीं कमाया कि स्कूटी का चालान भर सके। सेक्टर 113 थाना प्रभारी ने इस बारे में जानक अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।